चलिए एक और नए टॉपर से मिलते हैं, NIMCET बाईस के AMAN KUMAR SINGH से, जिनकी की रैंक है उनतालीस। तो अमन, सबसे पहले तो उनतालीस रैंक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं आपके और आपके पेरेंट्स को। अमन वाराणसी यूपी से हैं और अमन ने इस साल ड्रॉप लेके प्रिपरेशन की थी। तो अमन, पहले तो बहुत बहुत सारी आपको शुभकामनाएं।
Thank you sir. पहले तो सर मैं आपको और इम्पेटस की टीम को thank you बोलना चाहूँगा, फिर अपने पेरेंट्स को एंड फिर नानी को, जिन्हों जिनके साथ मैं एक साल रह के तैयारी किया, उन्होंने ही मुझे एक साल झेला तैयारी के समय।
अरे वाह, ये बहुत ही खुशी की बात है, झेला नहीं, उनके लिए बहुत खुशी की बात है वो इस समय को, क्योंकि माँ बाप के लिए, दादा दादी नानी के लिए बच्चे बहुत मायने रखते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा अमन, आपका क्योंकि ड्रॉप था, आपने लास्ट ईयर भी एग्जाम दिया होगा, तो आपने शायद प्रिपरेशन पूरी अच्छे से नहीं की होगी, इसलिए जो भी है, तो आपकी जो सक्सेस जर्नी वो क्या है वो मैं चाहूंगा कि आप डिटेल में बताओ। दूसरी बात कि जब ड्रॉप लेने का मन बनाया तो क्या क्या थॉट थे, और ड्रॉप वाले बच्चों को अलग तरह का फेयर होता है, तो आप अपनी सक्सेस स्टोरी मैं चाहूंगा डिटेल में बताएं।
सर पहले तो मैं एम सी ए का जानते नहीं था, क्योंकि मेरा बी एस सी मैथ से था लखनऊ यूनिवर्सिटी। तो मैं नॉर्मली हमारे यहाँ बैंक की या गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करता, तो मैं सेकेंड ईयर में वो स्टार्ट कर दिया था। तो मैं रीजनिंग से स्टार्ट किया था। तो जब मैं पापा को बताया कि ऐसे ऐसे करना है, तो उन्होंने बोला कि मतलब बैंक का जॉब करने के बाद भी तुमको पी जी तो करना ही होगा फॉर प्रमोशन एंड ऑल, तो पीजी का तुमको करना ही पड़ेगा, वो भी टीचर है तो एजुकेशन पे थोड़ा ज़्यादा फोकस रखे उन्होंने।
हम्म हम्म
तो फिर दो ऑप्शन हो, मतलब पापा पापा ही एक्चुअली मेरे को बताया एम सी ए करके भी होता है, उनको किसी ने बताया है तो तुम एक बार देख लो। तो उस टाइम सेकेंड ईयर था, तो मैं ऐसे एक दो पेपर डाउनलोड किया, दिखा रही है तो ट्वेल्थ का है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा ऑप्शन था फिर एम एस सी मैथ्स, तो उसमें मैं जाना नहीं चाहता था मैथ्स में, तो फिर मैं कंप्यूटर का ही सोचा।
ठीक है,
तब तक फिर कोविड आ गया, घर आ गए। फिर फॉर्म तो भर दिया था NIMCET ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, लेकिन वैसा कुछ मतलब बेसिक से ऐसा कुछ नहीं पड़ा, डायरेक्ट आर डी शर्मा ऑब्जेक्टिव उठाया, करना स्टार्ट कर दिया। फिर हुआ क्या एक्चुअली कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन के पेपर के एक महीने पहले मेरा फोन खराब हो गया और मेरे पास कुछ करने के लिए बचा नहीं। तो मॉम थी, तो मम्मी बोली कि पढ़ ही लो तुम थोड़ा। तो फिर वही मैंने लैपटॉप से यूट्यूब वीडियो आपके मैजिकल कैप्सूल वाले देखी, जो जो आ, मतलब टॉपिक्स क्लियर नहीं थे मैंने आपके वीडियो से देखा। फिर आखिरी तीन हफ्ते के लिए सिर्फ मैं टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया जो उस टाइम के लिए था।
इक्कीस में।
हाँ ट्वेंटी वन में। तो वो बस मैं एक महीना बस पढ़ा NIMCET के लिए और मेरा थाउजेंड समथिंग रैंक आया था। और फिर पता मतलब मेरे को ऐसा लगा कि मतलब इस बार ऐसा लगा कि थोड़ा सा मतलब अगर दो एक महीने पहले ही पढ़े तो क्या पता ट्वेंटी ट्वेंटी वन भी हो जाता। तो इस बार जैसे आप पढ़ाए वो सब देख के ट्वेंटी ट्वेंटी वन का पेपर जब भी मैं देखता था बहुत अपने आप को बोलता था कि थोड़ा एक्टिव पहले हो जाते, तो उस ट्वेंटी ट्वेंटी वन का भी पेपर कुछ खास था नहीं, मतलब आराम से हो जाता, बट there हो गया था। तो अब फिर ड्रॉप का तो वैसे कुछ सोचा नहीं, क्योंकि मतलब पेपर देखा तो लगा कि हाँ है, कर लेंगे, उसमें दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा गाइडेंस की ज़रूरत है। तो इधर उधर तो मैं देखा भी नहीं, मैं आपसे पढ़ा था, आपका वीडियो देखा था तो, और जब टेस्ट सीरीज में एनालिसिस की भी क्लास होती थी तो वो समझ में आता था, तो मैं बिना सोचे समझे फिर कोर्स ज्वाइन कर लिया। और फिर वही अभी ट्वेंटी ट्वेंटी टू का पेपर हुआ।
बिल्कुल सही बात है। देखो आप इक्कीस में पार्शियली जुड़े, फिर आप पूरी तरह से रेगुलर साल भर आपने स्टडी की, स्टडी मटेरियल को सॉल्व किया, टेस्ट पेपर को सॉल्व किया, तो कहीं मन में कोई डर था कि आपके कि ड्रॉप लिया तो क्या होगा? क्योंकि कई बच्चे डरते हैं। मैं ये क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा हूँ कि जब ये सेशन या इंटरव्यू बच्चे सुन रहे होंगे स्पेशली ड्रॉप आउट, तो वो अपने मन से डर को निकाल दें। तो आपका पूरे साल में क्या आपके अंदर थॉट्स रहे और कि, आ, क्या सोच सोचा आपने?
पहले तो सर मतलब जैसे क्लास स्टार्ट हुआ तो सब्जेक्ट मतलब एक चैप्टर खत्म होने पे आप टेस्ट लेते, तो मेरा स्टार्टिंग से मतलब उतना खराब नहीं रहा कभी, मतलब मैं रैंक अच्छा लाया, मार्क्स अच्छे रहे, टॉपिक वाइज भी कभी कभी कम हो जाते थे लेकिन मॉक में सही चलते थे, तो वैसा उतना डर नहीं लगा। लेकिन हाँ, बैक ऑफ the mind रहता ही है कि मतलब एक साल वेस्ट होगा और NIMCET में एक ही चांस है, फिर बाकी पेपर तो मान लीजिए है, लेकिन मेन तो क्योंकि मेरा पिछले साल भी जब एन आई टी का रिजल्ट आया था उसके बाद भी काफी एग्जाम बचे थे, D U, J N U, B H U, लेकिन इन सब का मैंने फॉर्म भरा था, लेकिन फिर मैंने दिया ही नहीं वो सब पेपर, क्योंकि एन आई टी गोल था तो कॉम्प्रोमाइज नहीं करना था उधर। तो इस साल हाँ हल्का फुल्का डर मतलब कभी कभार लग जाता था कि क्या होगा ऐसे, लेकिन फिर मार्क्स आते रहे, फिर कभी कभी खराब भी रहा, लेकिन उतना दिक्कत नहीं हुआ। ड्रॉप के लिए हाँ कुछ मतलब लोग कह सकते हैं कि उनको डर है या फिर एक साल बर्बाद हो जाएगा, लेकिन अगर आप सही जा रहे हैं, अगर पूरा गाइडेंस सही है एंड अच्छे टाइम पे आपका टेस्टिंग हो रहा है, तो उसमें डरने की जरूरत नहीं है, वो अच्छा ही होगा फिर वो।
बिल्कुल सही बोला। और देखो एक्चुअल में साल खराब नहीं होता, बल्कि ये साल जो आपने इन्वेस्ट किया है ये आपकी इंटायर लाइफ को चेंज करने वाले है। जैसे अभी आपने बोला आपने कंप्रोमाइज करना ही नहीं था, एन I T के बाद और भी ऑप्शन थे एग्जाम देने के, नहीं दिया और सीधा आपने पढ़ाई चालू कर दी, क्योंकि उसके तुरंत बाद ही आपने कोर्स ज्वाइन कर लिया था और पढ़ाई चालू कर दी, तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहा। बीच में कभी कभी डर आया भी, पर उससे भी क्योंकि टेस्ट परफॉर्मेंस अच्छी थी तो दिक्कत नहीं हुई। तो आप ये बताओ, जितने भी टेस्ट होते थे, मैं हर बच्चे को एक ही बात बोलता हूँ, और इस बार मैं इसलिए इंटरव्यू में सभी से बात कर रहा हूँ क्योंकि जितने बच्चों के अच्छे रिजल्ट हैं उनका सबसे पहला किया कि सर हमने टेस्ट और एनालिसिस पे बहुत वर्क किया, तो आपका उस पर क्या, तो वो मैं चाहूंगा कि बताओ बच्चों को।
सर नॉर्मली ऐसा लगता है कि संडे है, टेस्ट देख के फिर घर बैठेंगे, लेकिन संडे सबसे हेक्टिक डे होना चाहिए था हमारे हिसाब से, क्योंकि संडे को दस से दो, अरे दस से बारह पेपर हुआ, उसके बाद आपको कम से कम पाँच छः घंटे लगते थे एनालिसिस में, वो तो देना ही देना पड़ता था, क्योंकि अगर आप मंडे को देंगे तो फिर मंडे को जो आप पढ़ाएंगे वो भी कवर करना होगा, प्लस टेस्ट एनालिसिस, तो वो ज़्यादा बर्डन हो जाता।
बिल्कुल सही बात है।
तो जिस दिन पेपर दिया फिर आधे घंटे रेस्ट करके तुरंत एनालिसिस स्टार्ट किया कि मैथ्स में कहाँ गलती थी और क्या क्या कर सकते थे सही, और मतलब कितना एक्चुअली मैं स्कोर कर सकता था और कितना किया, ये भी देखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि कुछ क्वेश्चन हमें आते हैं लेकिन उस टाइम हम फॉर्मूला भूल जाते हैं तो नहीं हो पाता है। तो एनालिसिस में तो बहुत फोकस था, दो कॉपी तो मेरा एनालिसिस, तीन कॉपी आराम से एनालिसिस में गया, और लेकिन आखिरी के पेपर जो इजी थे तब भी उसका एनालिसिस मैं करता ही करता था।
और फिर जो पेपर, हाँ बीच में कुछ पेपर जो बिगड़ जाते थे काफ़ी ज़्यादा, तो उसमें एक्स्ट्रा टाइम, फिर वो क्यों बिगड़े, फिर उस टॉपिक का पूरा दोबारा क्वेश्चंस करना, ये सब किया मैं।
बहुत ही अच्छी बात है अमन कुमार, आपने काफी अच्छे से चीजों को मैनेज किया और वो अच्छे से मैनेज किया, उसी की वजह से आज इतनी अच्छी रैंक है आपकी थर्टी नाइन रैंक। तो आप अपने जूनियर्स को, ड्रॉपर्स को या फ्रेशर्स को अपनी तरफ से क्या मैसेज देना चाहोगे? अभी तो इनफैक्ट आप अवार्ड सेरेमनी में आने वाले हो भोपाल, तो आप मिलोगे भी, अपने जूनियर से भी मिलोगे, बहुत सारी बातें होंगी, पर अभी आपका क्या मैसेज होगा?
अभी तो सर यही बोलूँगा कि अपने प्रोसेस पे फोकस रखें और एक साल बाद का रिजल्ट अभी से ना सोचे कि एक पेपर खराब हो गया तो क्या पेपर का पूरा साल, क्योंकि एक नेगेटिव थॉट काफी लंबा इफेक्ट कर देता है।
सही बात है,
तो उनको मतलब पॉजिटिव रहना चाहिए। मॉक में जरूरी नहीं है कि हर मॉक में आप टॉप करें हर, क्योंकि मुझे याद है कि मैं जब ट्वेंटी ट्वेंटी टू का पेपर देखा वो इजी लगा, तो मैं अ, पहले आठ क्वेश्चन तो मेरे हुए नहीं और वही आठ क्वेश्चन मेरे छूटे भी, मतलब पहले आठ एकदम नहीं हुए। मेरे को सोचा आप तो सी यू ई टी देंगे या फिर डी यू ई देंगे, लेकिन फिर बाकी बयालीस के बयालीस पूरे बन गए और उसमें से सिर्फ एक गलत, बाकी पूरे सही। तो थॉट तो बहुत ज़रूरी है कि मतलब, और काफ़ी प्रेशर हैंडलिंग पेपर से हमारा अच्छा प्रैक्टिस हो गया था। तो जूनियर्स को मतलब इतना ही बोलूँगा कि आराम से फॉलो करें, उतना डरे ना, मॉक में स्कोर नहीं आ रहा कोई बात नहीं, वो एंड में आएगा, आएगा ही आएगा। जिस दिन पेपर होगा उस दिन पूरा एक्सपीरियंस आपका काम आएगा। क्योंकि मैं, मेरे दिमाग में पिछले साल भी एक बात अटकी थी और इस साल भी कि पांच क्वेश्चन आपके लिए नहीं है, वो तो छोड़ दो पूरा, पांच क्वेश्चन को देखो मत, बाकी जो पैंतालीस बचे उसमें पहले तुम्हारे लिए जो पैंतीस वो करो, उसके बाद आखिरी के बीस मिनट बाकी दस क्वेश्चन करो। ये तो मैं बहुत एकदम माइंड में लिख के कहता कि चैलेंज लेना नहीं है किसी क्वेश्चन से, अगर नहीं आ रहा तो आगे बढ़ जाओ, कोई बात नहीं, एक दो क्वेश्चन छोड़ना अलाउड है।
आपने बहुत अच्छे से मेरी बातों को फॉलो किया, बिल्कुल जो मैं बोलता था उन सब बातों को फॉलो किया और देखो बहुत अच्छा आपका रिजल्ट भी है, बहुत ही खुशी की बात है। अब आप इसी तरह से एन I T Trichy में भी बेस्ट परफॉर्म करो और पॉइंटर को मैनेज करो और अच्छा प्लेसमेंट लो। तो वंस अगेन आपको और फैमिली मेंबर्स को बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं और बहुत जल्दी हम अवार्ड सेरेमनी में मिलते हैं फिर।
Yes sir.